Hello friends, welcome to our channel Preeti singing chef. आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बहुत ही TASTY EGG CURRY बनाने जा रहे हैं, जो बहुत ही सिंपल एंड क्विक है और देखने में भी बहुत अच्छी है और खाने में भी बहुत डिलीशियस है, बहुत टेस्टी है। चलिए फ्रेंड्स, तो हम तैयार, तैयारी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में ऑयल डाल के रखा है और तीन प्याज मैंने ली हुई हैं और मैंने उसको थोड़ा सा बड़ा साइज़ में काटा है। और यहाँ पे मैंने आठ से दस कली लहसुन की और दो टुकड़े अदरक के लिए हुए हैं। अब ये देखिए, ये इसको मुझे पिंक होने तक इसको मुझे तलते रहना है और चलाते भी रहना है, नहीं तो ये नीचे लग जाएगा। और ये देखिए, ये मैं इसको पिंक होने तक तल रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने चार बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं। ये ग्रेवी मैं थोड़ी सी ज़्यादा बना रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि यदि कभी मुझे और EGG CURRY बनाना है तो मैं इसको दोबारा से यूज़ कर सकूँ। इसको मैं फ्रीज़र में स्टोर करके रख लूँगी। यहाँ पे मैंने ये इसी कढ़ाई में मसाले भी फ्राई कर रही हूँ। उसमें मैंने लाल मिर्च डाली है, चार से पाँच आप लाल मिर्च ले लें, दालचीनी ले लें, तीन से चार डंडी इसकी दालचीनी की ले लें और बड़ी इलायची मैंने यहाँ पे तीन बड़ी इलायची ली है। अब मैं और भी गरम मसाले इसमें ऐड करूँगी, पर ये थोड़ा सा पहले हो जाए, नहीं तो ये फिर जल जाएगा। अब यहाँ पे मैंने जावित्री, थोड़ी सी दालचीनी और डाल दी है, लहस वो डाला है लौंग और चार हरी इलायची डाली है, चार पांच हरी इलायची डाली है। अब ये मसाला मेरा भुन चुका है, इसका बहुत अच्छा अरोमा आ रहा है। अब ये देखिए, मैं इसमें मैंने ये ड्राई फ्रूट भी डाल दिए हैं, जिसमें काजू है और पोस्ते का दाना है। इसको ज़्यादा नहीं चलाना है फ्रेंड्स, बस ये हो चुका है। अब मैं बंद कर दूंगी। और यहाँ पे ये मेरी प्याज और टमाटर का जो मैंने पेस्ट वो बनाया था, तला था, वो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसको एक मिक्सी जार में डाल रही हूँ और ये दोनों मैं एक साथ इसमें डाल के पीस लूँगी और इसका बहुत अच्छा फाइन पेस्ट बनाना है फ्रेंड। अब यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने जीरे लिए, अब ये जीरे मेरे हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने ये पेस्ट डाल दिया है इसमें। इसको ज़्यादा भूनने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी हमारा पहले से भुना हुआ है। इसका एक अच्छा सा कलर आ जाएगा, ये ऑयल छोड़ देगा, हमको इतनी देर तक इसको भूनते रहना है। अब ये यहाँ पे मैं कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ इसमें। कसूरी मेथी से बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पे आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च डाली है और ये एवरेस्ट का मैंने गरम मसाला भी ऐड किया है इसमें। यहाँ पे मैंने एग पहले से बॉईल करके रखे हुए थे और ये एग को मैंने अच्छे से तल लिया है। इसको बहुत ज़्यादा नहीं तलना है, नहीं तो ये कड़क हो जाएँगे। अब ये तल चुके हैं, बिल्कुल तैयार हैं ये। इसको मैं, ये जो ग्रेवी मेरी बन चुकी है यहाँ पे, इस ग्रेवी में मैं दही ऐड कर रही हूँ, क्योंकि दही से इसका कलर और टेस्ट दोनों डेवलप हो जाता है। अब ये मैंने ये एग्स में ग्रेवी डाल दी है। मैंने एक बोल में यहाँ पे एग डाल के रखे हुए हैं और उसमें ये ग्रेवी ऐड कर दी है। तो देखिए फ्रेंड्स, एंजॉय करिए। Thank you thank you for watching my channel.